तो आज हम आपके लिए लेकर आए एक ऐसी मिठाई जो मुंह में जाते ही घुल जाए, जिसका नाम है til ki milk cake. til ki gajak, til ki Chikki तो आपने बहुत खाई होंगी, लेकिन जो milk cake होता है ना, वो आपने हमें यकीन है कहीं नहीं खाया होगा। इतना टेस्टी, इतना सॉफ्ट, जो मिल्क का क्रमलीपन है वो भी इसमें आएगा, जो तिल का क्रंचीपन है वो भी इसमें आएगा। और सबसे अच्छी बात ये बहुत हेल्दी है, इसमें आयरन, कैल्शियम हर चीज़ है। तो आप रेसिपी पूरी फुल वॉच कीजिए। तो अस्सलाम वालेकुम जी, बेस्ट कुक विद ahid में आपका स्वागत है। ऐसी ही यूनिक रेसिपी देखने के लिए जो भी हमारे नए व्यूवर्स है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो सबसे पहले हम तिल लेंगे। तो यहाँ पर जो सफ़ेद वाली तिल आती है ना, वो लेंगे हम 250 ग्राम। अगर आपको क्वांटिटी में ज़्यादा बनाना है तो आप तिल की क्वांटिटी और जितनी भी इंग्रेडिएंट्स हैं उसकी क्वांटिटी उस हिसाब से बढ़ा लें। तो यहाँ पर डेढ़ कप हम तिल लेंगे। अगर आपको ग्राम पर नहीं जाना तो हम डेढ़ कप तिल लेंगे। परफेक्ट मेजरमेंट है इसमें, अगर कम ज़्यादा ज़रा भी होगा तो ये रेसिपी बिगड़ जाएंगी, इसलिए फुल वॉच कीजिए और एक एक स्टेप गौर से देखिए। अब हम क्या करेंगे, इस तिल को अच्छे तरीके से हमने साफ़ कर लिया। अब इसे हम एकदम हल्की आंच पर रोस्ट करेंगे। या हमें बहुत ही हल्की आंच पर रोस्ट करना है, वरना ये जो तिल है ना तो बहुत छोटे-छोटे होते हैं ना, तो ये जलने का डर होता है। तो हमें खड़े रह के हल्की आंच पर ही वहाँ पर रोस्ट करना है। अच्छे तरीके से हम रोस्ट कर लेंगे और फिर रोस्ट करने के बाद फिर हम क्या करेंगे, इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। जब तक ये तिल ठंडी होती है तब तक हम फिर से कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में वन कप भर के हम चीनी लेंगे। तो यहाँ पर हमने जिस कप से तिल ली है ना, उसी कप से हम वन कप चीनी लेंगे। डेढ़ कप तिल, वन कप चीनी, और इसमें हम वन कप वाटर डालेंगे। एकदम बहुत ही सरल और आसान जो इसकी मेजरमेंट है, बहुत ही आसान है, कोई ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं है और सोचने वाला काम नहीं है। तो हम इसमें क्या करेंगे, वाटर डालेंगे और चाशनी बनने के लिए स्लो फ्लेम पर रख देंगे। जब तक चाशनी बनती है तब तक हम तीसरा काम करेंगे। एक मिक्सी का जार लेंगे और तिल यहाँ पर अच्छी तरीके से ठंडे हो चुके हैं, तो अब इसे हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिएगा इस, इस तरीके का जो तिल का टेक्सचर है ना, हमें इस तरीके का चाहिए, थोड़ा सा मोटा मोटा चाहिए। और इसे ना तो थोड़ा ठंडा करके ही पीसे, वरना जो इसमें खुद का एक अपना ऑयल होता है ना, वो तो निकल आता है, तो इसलिए थोड़ा ठंडा करके फिर हमें पीसना है। अब यहाँ पर दर दर तिल पीस चुके हैं। अब हम फिर से एक कढ़ाई लेंगे, इसमें टू टीस्पून भर के देसी घी लेंगे। अगर टेबल स्पून हो तो वन टेबल स्पून भर के देसी घी ले लेंगे। अब इसमें ये जो तिल है तो ये डाल देंगे और इसे थोड़ा सा हम मिक्स करेंगे ना, रोस्ट करेंगे। थोड़ा थोड़ा हल्के हा हल्के हाथों से करना है और जो गैस की फ्लेम है ना उसे स्लो ही रखना है। अब हम इसे अच्छे तरीके से रोस्ट करेंगे। सिर्फ तीन से चार मिनट हमें रोस्ट करना है। ऐसा नहीं है कि हमें इसे बहुत ज़्यादा पकाना है, कुछ नहीं है, सिर्फ घी और जो तिल है ये एक एक दूसरे में मिल जाए और फिर हम इसे थोड़ा सा खुशबू आने तक के रोस्ट करेंगे। लगभग हम चार से पाँच मिनट इसे स्लो फ्लेम पर रोस्ट करेंगे। अब इस टाइम पे क्या करेंगे, उस उसी कप से हम हाफ कप भर के मिल्क पाउडर डालेंगे। इसी से तो आता है ना असली जो milk cake का जो टेस्ट है उससे।
उसका। तो अब हम क्या करेंगे, इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसे हल्की आंच पर ही करना है, हमें बिल्कुल भी फुल आंच नहीं करना, वरना ये नीचे से जल्दी से जो ब्राउन हो जाता है। तो धीरे धीरे करके हम चार पाँच मिनट रोस्ट करेंगे और फिर हम इसे रोस्ट करने के बाद साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब हम यहाँ पर देखेंगे तो देखिएगा जो चाशनी है वो भी अच्छी तरीके से पक चुकी है और हम आपको बताएंगे कि इसका टेक्सचर कैसा चाहिए। तो इसका टेक्सचर हमें एकदम चिपचिपा चाहिए, मतलब कि लगभग एक तार या आधा तार की जो चाशनी होती है ना, उस तरीके की हमें चाशनी चाहिए, एकदम पतली भी नहीं और एकदम थिक भी नहीं। और अगर आपको ये जो आ, milk cake है ये थोड़ा हार्ड चाहिए तो थोड़ा चाशनी को ज़्यादा पकाना है और एकदम सॉफ्ट चाहिए तो इस तरीके से पकाएंगे। लगभग वन तार की चाशनी हम पकाएंगे, इसे कम भी आधे तार की भी चलेंगी। अभी गैस बंद है, गैस बंद है और अब हम इसमें थोड़ी थोड़ी चाशनी डालेंगे, गरम गरम चाशनी हम इसमें डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। पहले हम आधी चाशनी डालेंगे, अब जो बची हुई आधी चाशनी अब डालेंगे। और इस टाइम पर हम क्या करेंगे, चाशनी डालने के बाद में गैस को स्लो फ्लेम पर हम ऑन कर देंगे। अब हमने गैस ऑन कर दिया है और अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और मिक्स करते रहेंगे। बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करना है इसे, जितना जितना अच्छा मिक्स करेंगे उतना ही अच्छा ये पक जाएंगे। तो अब यहाँ पर देखिएगा, जब तक कि ये जो आ, मिल्की केक का बैटर है ये कढ़ाई को छोड़े ना, तब तक कि हमें इसे पकाना है। अब पकाना हमें कितना, हमें कैसा पता चलेगा, तो हम हाथ में थोड़ा सा ये केक का बैटर लेंगे और हाथ में इस तरीके का बॉल बने ना, तो हमें समझ जाना चाहिए कि ये बैटर जो है ये रेडी है। तो हम आपको बता भी रहे थे इस तरीके का बॉल हाथ से छूटना चाहिए, तो ये रे, बैटर रेडी है। तो आप इसे बनाते बनाते तो आपको लगेगा ये कि बैटर छूट रहा है, कढ़ाई को अगर बैटर छूट जाए तो समझ जाना चाहिए। अब जो बैटर है वो रेडी है। अब हम यहाँ पर एक डिश को है ना तो ऑयल लगा लेंगे या फिर घी लगा लेंगे और फिर जो अपना मिल्की केक का जो बैटर है वो डालेंगे और अच्छी तरीके से एक स्पैचुला से जो है तो प्रेस करेंगे। आप इसे छोटी अगर टीन लेना तो और थोड़ी सी मोटी मोटी और अच्छी बनती है। थोड़ी सी जो टीन है ना तो थोड़ी बड़ी है तो इसलिए थोड़ी जो milk cake है थोड़ा पतला बना है, तो आप आपके हिसाब से पतला या मोटा आपकी मर्ज़ी है। अब इसे अच्छी तरीके से स्पैचुला से सेट कर देंगे। इसे अब गार्निशिंग के लिए हम कोई ड्राई फ्रूट भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास में इस तरीके का चांदी वर्क जो आता है ना सिल्वर पेपर, वो लगाएंगे तो और भी ज़्यादा इसका जो खूबसूरती में इजाफा हो जाएगा। तो देखिए गाइस यहाँ पर जो तिल तिल का milk cake है ना वो रेडी है। अब तीन से चार घंटे हम इसे ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देंगे। ज़रूरी पॉइंट है ये, तीन से चार घंटे हमें लगेंगे तभी, क्योंकि हमने जो चाशनी है बहुत ज़्यादा पकाई नहीं है ना तो ये एकदम हार्ड नहीं होता। हमें जो चाहिए तिल का milk cake तो परफेक्ट टेक्सचर चाहिए। जब हम इसे तोड़ेंगे ना तो जो milk cake होता है ना एकदम सॉफ्ट होता है, थोड़ा चिपचिपा होता है, तो हमने उसी तरीके का टेक्सचर इसमें लाने की कोशिश की है। तो हम आपको है ना तो एक जो केक का पीस है ना तो ये काटना भी सिखाएंगे। हमने इसे इस तरीके से इसके पीसेस किए, आप आपके हिसाब से कोई भी डिज़ाइन में इसके पीसेस कर सकते हैं। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही क्रमली और एक नंबर टेस्ट का बना हुआ है ये तिल का milk cake. हम आपको तोड़ के बताएंगे। देखिए लग रहा है ना एकदम जो milk cake वाला टेक्सचर आता है वही। तो I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद नहीं आई हो।
पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।